Hello and welcome to Telly Talkies. दोस्तों, bigg boss OTT के घर में armaan Malik ने अपनी बहन shivani के साथ निभाया भाई होने का धर्म। shivani के लिए लगाई armaan ने sana Sultan की क्लास। भाई हरकत ही कुछ ऐसी कर दी थी sana Sultan ने, उसको जवाब देना जरूरी बन गया था। आपको यहाँ पर हम बता दें कि सारे घर वाले shivani के पीछे पड़े हुए हैं, क्योंकि इन सबको ये लगता है कि shivani गांव की है, देहातन है और इसीलिए इसको इस शो में नहीं होना चाहिए था। और ये सब ठहरे शहर वाले, अच्छे अच्छे घरों से आए हैं। लेकिन ऐसे में sana ने जो shivani के लिए बोला, armaan वो बर्दाश्त नहीं कर पाया और उसने जाकर जमकर सुनाया sana Sultan को। लेकिन आखिर sana की ये पोल खोली किसने, हुआ क्या था, चलिए पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने ये चैनल को सब्सक्राइब, आप जरूर करें और बेल आइकन को भी आप जरूर दबा दें। bigg boss ott के घर के अंदर shivani कुमारी बहुत ही सीधी साधी सी हैं और ऐसे में यहाँ पर घर वाले अब उन पर हावी होने की कोशिश लगातार कर रहे हैं। और आपको ये भी बता दें कि बीते दिन sana Sultan ने विशाल पांडे से ये कहा था कि shivani कुमारी उसको अच्छी लगती है, लेकिन ऐसे में विशाल पांडे को बीते दिन चंद्रिका ने ये बताया कि तेरी फ्रेंड sana Sultan तो shivani के लिए ये कहती है कि shivani तो देहातन है, वो इस शो के लायक नहीं थी, उसकी औकात नहीं थी वो इस शो में आ जाए। ये बात विशाल पांडे ने sana Sultan को बता दी। फिर क्या था, sana Sultan लड़ने पहुंच गई चंद्रिका के पास, यानी कि वड़ा पाव गर्ल के पास, और उससे कहने लगी कि तुमने मेरे लिए ये बोला कैसे, तुमने झूठ बोला है। चंद्रिका ने ये बात नहीं मानी और उसने कहा कि नहीं, मैंने कोई झूठ नहीं बोला, झूठ तो तुम बोल रही हो, बोला है तो बोलने की हिम्मत रखो ना। क्या कल तुमने ये नहीं बोला कि shivani इस शो के लायक नहीं थी? यहाँ पर sana Sultan ने कहा मैंने नहीं बोला, जिसके बाद चंद्रिका ने लाकर खड़ा कर दिया पौलमी को। पौलमी ने कहा देखो, इसने औकात शब्द का तो इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन इसने लायक जरूर बोला था। ऐसे में यहाँ पर armaan भी बीच में कूदा और armaan ने कहा कि आप अपने आप को बहुत बड़ा चेहरा समझती हैं ना, आप ये समझती हैं कि आप में बात करने का बहुत लहजा है, आपका लहजा तो आज हमें पता चल रहा है, लेकिन shivani के लिए ऐसा बोलने से पहले ये याद रखना कि लाखों करोड़ों लोग, जनता इस शो को देख रही है और वो भी आपको जज कर रही है। आप जैसी दिखती हैं आप वैसी है नहीं, क्योंकि अगर आप वैसी होती तो आप shivani के लिए ये सब गंदगी नहीं बोलती। बिग बॉस ने जिस कंटेस्टेंट को इस शो में बुलाया है वो कंटेस्टेंट बिग बॉस की मर्जी से इस घर में आया है, आपकी मर्जी से नहीं। और बिग बॉस को जो लायक लगते होंगे वो उन्हीं को तो लाए होंगे ना। वेल, दोस्तों, ऐसे में shivani भी इमोशनल हो गई क्योंकि उसको लग रहा था कि उसका भाई उसे सपोर्ट कर रहा है।
वेल, दोस्तों क्या कहेंगे आप? आप हम अपनी राय हमें कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।